कांग्रेस से अब्बास जी मेरे साथ जुड़ गए हैं, पंकज जी भी जुड़ गए हैं, जुड़े हैं और मेरे साथ ब्रजेश जी भी जुड़े हैं। अब्बास जी, क्या कहूं मैं इसको, मैं इसको क्या कहूं? इसको भारतीय जनता पार्टी की रणनीति कहूं या मैं ये कहूं कि बीजेपी डरा रही है इसलिए आप लोग डर जा रहे हैं, इसलिए, या मैं ये कहूं कि बीजेपी को सफलता मिल रही है और कांग्रेस हाथ पे हाथ धरे बैठी हुई, इसको मैं क्या कहूं? मैं इसका विश्लेषण नहीं कर पा रहा हूं। हो सकता है मेरे पास ज्ञान की कमी हो, राजनीतिक समझ कम हो, लेकिन जो हो रहा है वो आपकी पार्टी में नहीं होना चाहिए, इतना जरूर समझता हूं। अब्बास जी, अपनी बात कहिए।
मुझे लगता है कि अगर आप ये कहते हैं कि आप इसको अच्छा नहीं समझते हैं कि जो हो रहा है तो वो शायद ज़्यादा बेहतर होगा। आप इसको लोकतंत्र की हत्या कह सकते हैं, आप इसको लोकतंत्र को शर्मसार करना कह सकते हैं, आप ये कह सकते हैं कि
क्यों कहूं? क्यों कहूं? क्यों कहूं? एक सेकंड अब्बास जी, अब्बास जी, अब्बास जी, क्यों कहूं मैं लोकतंत्र की हत्या क्यों कहूं इसे? क्यों कहूं मैं लोकतंत्र की हत्या किस लिहाज से कहूं यह बताइए मुझे।
आपने मेरी बात पूरी,
मैं इसको किस लिहाज, आपका एक नेता, आपका एक नेता जो चुनाव लड़ने के लिए जिसको नवाजा गया, आपके एक नेता को जिसको LokSabha का प्रत्याशी बनाया गया, आपका एक नेता जिसे LokSabha और संसद में जिसे मंदिर कहा जाता है वहां पहुंचाने के लिए टिकट दिया गया, आपका एक नेता जो प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी, जो प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के करीबी हैं, उस नेता ने आपका साथ ठीक ठीक ऐसे समय छोड़ा जब उन्हें समय साथ नहीं छोड़ा जाने।
आपने मेरी नहीं आ रही है क्या? आपको मेरी आवाज नहीं आ रही है? अरे भैया, आपको मेरी आवाज नहीं आ रही है क्या?
अब मैं कहूं लोकतंत्र की हत्या, ये तो दोष आपके नेता का है।
बड़ी खूबसूरती से पूछा, जब मैं जवाब देने पे आया तो आपने मुझे बीच में टोकना शुरू कर दिया।
नहीं, मैं बीच में इसलिए टोका, मैं नहीं नहीं, अरे तरीका मत बताइए आप, आप तरीका मत बताइए।
ये कोई तरीका है डिबेट कराने का? आपने सवाल पूछ लिया था ना।
अभी आपको प्रवक्ता बने कुछ महीने हो गए होंगे, मैं दस साल से कर रहा हूं, ऐसे ही भागोगे। कांग्रेसियों के साथ दिक्कत यह है, कांग्रेसियों के साथ दिक्कत यह है कि आप सुन नहीं सकते, आपके अंदर क्षमता नहीं है कि आप सामना कर सके सवालों का। ऐसे ही मुकेश नायक साहब उठकर चले गए और ऐसे ही आप भी जाओगे अब्बास भाई, क्योंकि आप सुन नहीं सकते। लोकतंत्र की हत्या है। अरे आपका नेता पार्टी छोड़कर चला जा रहा है, आपका नेता मेन जो ठीक समय है, जो मेन टाइम है, उस टाइम में आपका पार्टी छोड़ के चला जा रहा है, आप कह रहे हो लोकतंत्र की हत्या है।